हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। मैं प्रदीप सर आज हम क्लास लेके आए हुए हैं कि जो रीट का एग्ज़ाम आपका काफ़ी ही नज़दीक आ गया है, तो कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हुए हैं। एक नज़र से इसे देख लें, हो सकता है परीक्षा में ये क्वेश्चन को अधिकतर पूछा जा सकता है। आइए क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं और हमारे video को अंत तक देखें, समझें और comment अवश्य करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं मेरे प्यारे दोस्तों कि बुद्धि लब्धि मापन के जन्मदाता हैं। तो बुद्धि लब्धि मापन के जन्मदाता कौन है आप बता सकते हैं। आपका ऑप्शन देखिए क्या है, स्टर्न है, बीने है, टर्मेन है और इनमें से कोई नहीं है। तो ये चार ऑप्शन में आपको चुनना है। ये bihar tet 2011 में ये क्वेश्चन को पूछा हुआ है। तो करेक्ट आंसर आपका क्या होगा आप गेस कीजिए जल्दी से। चलिए आपके सामने में करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, टर्मेन इज करेक्ट आंसर. यानी बुद्धि लब्धि मापन के जन्मदाता कौन है, टर्मन जी हैं, जो आपका करेक्ट आंसर होगा। आइए चलते हैं 72 क्वेश्चन पर। एलेकिया क्या है? एलेकिया क्या है? पढ़ने की अक्षमता है या लिखने की अक्षमता है या सीखने की अक्षमता है या सुनने की अक्षमता है। तो ये भी bihar tet में ऐसा क्वेश्चन लेके आए हुए जो कि tet exam में अधिकतर ये क्वेश्चन को पूछा हुआ है और बार बार ये रिपीटेशन होता जा रहा है। तो करेक्ट आंसर को चुने। करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, तो A number is correct answer होगा, पढ़ने की अक्षमता। एलेकिया का मतलब होता है पढ़ने की क्षमता जिसमें ना रहे, यानी वो अक्षमता हो तो उसे हम एलेकिया कहते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका ए नंबर होगा। आइए चलते 73 क्वेश्चन पर कि शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति का वर्ष कौन सा माना जाता है। तो आपको ईस्वी दिया उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ चालीस और उन्नीस सौ ईस्वी में ये bihar tet exam 2011 में पूछा हुआ है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आप बता सकते हैं। तो आपका करेक्ट आंसर आ गया है उन्नीस सौ ईस्वी में शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति का वर्ष को माना जाता है, जो करेक्ट आंसर आपका डी नंबर होगा। आइए चलते हैं 74 क्वेश्चन पर। आप देख रहे हैं प्रमापीकृत परीक्षण क्यों कराए जाते हैं। तो आपके पास ऑप्शन है मंदबुद्धि बालकों की पहचान के लिए, या प्रतिभाशाली बालकों की पहचान के लिए, या पिछड़े बालकों की पहचान के लिए, या बहरे बालकों की पहचान के लिए। तो ये देख रहे हैं तो आपके पास ये चार ऑप्शन है। ये bihar tet 2011 में क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, video को अंत तक देखिए, समझिए और इसका आंसर दे सकते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका होगा बी नंबर, प्रतिभाशाली बालकों की पहचान के लिए प्रमापीकृत परीक्षण कराए जाते हैं। ये आपका आंसर होगा बी नंबर, याद रखिए। आइए चलते हैं 75 नंबर पर कि पियाजे की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था बालक की किस आयु तक अवधि तक मानी जाती है। तो 0 से 2 वर्ष है, या दो से सात वर्ष है, या सात से ग्यारह वर्ष है और ग्यारह से पंद्रह वर्ष है। तो करेक्ट आंसर बताएंगे, करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ग्यारह से पंद्रह वर्ष के बीच में जिस आयु होता है वो आपका औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था कहा जाता है, जो पियाजे के अनुसार इसे कहा गया है। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन को देख रहे हैं। सेवेंटी सिक्स में क्या कहता है कि जड़ बुद्धि वाले बालक का आईक्यू, आईक्यू का मतलब होता है बुद्धि लब्धि कितनी होती है? ग्यारह से एक सौ बीस होता है, या इक्यासी से एक सौ दस के बीच में होता है, या इकहत्तर से अस्सी के बीच में होता है, या इकहत्तर से कम होता है। तो आपको इसका आंसर बताना है। सही ऑप्शन को चुनें कि सही ऑप्शन क्या होगा। आइए चलिए देखते हैं। सही नंबर आपका होगा डी नंबर, इकहत्तर से कम होता है, यानी जड़ बुद्धि वाले बालक की आईक्यू बुद्धि लब्धि इकहत्तर से कम होता है। आइए सतहत्तर नंबर क्वेश्चन को देखते हैं कि गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? तो एक सौ पचास दिन लगता है, या दो सौ अस्सी दिन लगता है, या तीन सौ नब्बे दिन लगता है, या चार सौ साठ दिन लगता है। तो बताएंगे कि सही ऑप्शन आपका क्या होगा, कमेंट करके आप बता सकते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका होगा B number is correct answer, दो सौ अस्सी दिन, यानी गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? दो सौ अस्सी दिन लगते हैं। आइए चलते हैं सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन पर। क्या कह रहा है कि नवजात शिशु का भार होता है। दोस्तों देखें क्वेश्चन क्या लाजवाब क्वेश्चन है। नवजात शिशु का भार होता है कितना होता है? छः पाउंड होता है, या सात पाउंड होता है, या आठ पाउंड होता है, या नौ पाउंड होता है। तो करेक्ट आंसर बताएंगे कि करेक्ट आंसर क्या होगा। तो B number is correct answer, seven pound is weight of नवजात शिशु। चलिए देखते हैं सेवेंटी नाइन क्वेश्चन क्या कह रहा है। अच्छी तरह से देखते चलिए और समझिए, ये काफ़ी लाजवाब क्वेश्चन है। बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, यानी देखिए बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, किसने सेटिस्फाई किया है? तो मैकडूगल है, टर्मन है, थर्नडाइक है या बर्ट है। ये चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन को चुनना है। तो सही ऑप्शन आप बता सकते हैं। करेक्ट आंसर आपका होगा थर्नडाइक। थर्नडाइक ने क्या किया है? बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत का प्रतिपादक किया था। तो करेक्ट आंसर आपका सी नंबर होगा। आइए चलते हैं एटी नंबर क्वेश्चन पर। एटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि उपनयन संस्कार किस शिक्षा काल में किया जाता था? यानी समझिए उपनयन संस्कार किस शिक्षा काल में किया जाता था। तो आपके पास ऑप्शन है, आप देख रहे हैं कि वैदिक काल, बौद्ध काल, मुगल काल या इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर क्या होगा? अस्सी का ये नंबर वैदिक काल में क्या कहता था? उपनयन संस्कार से ही शिक्षा काल में किया जाता था, शिक्षा का काल कहा जाता था। तो आंसर क्या होगा? वैदिक काल इज करेक्ट आंसर. दोस्तों मित्रों, अगर आपको इसी तरह की और video चाहिए तो कमेंट करें, मैं आपके लिए पुनः नए ऑप्शन के साथ क्वेश्चन लेकर आएंगे। मेरे video को आप अंत तक देखें, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching my video.